Hello everyone, welcome back to our channel Bioverse, the universe of biology. तो आज के वीडियो में हम एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे जिसके बारे में उतनी बातें होती नहीं हैं। हम में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो बहुत सारे कारणों की वजह से रेगुलर लर्निंग नहीं कर पाते हैं, रेगुलर कॉलेज नहीं जा पाते हैं या फिर हम रेगुलर कोर्स नहीं कर पाते हैं, ठीक है। और बहुत सारे ऐसे भी बच्चे हैं जो रेगुलर कोर्स तो करते हैं लेकिन उनके कॉलेज में अच्छे से प्रैक्टिकल्स परफॉर्म नहीं करवाए जाते या फिर प्रैक्टिकल्स क्लास को स्किप करवा दिया जाता है, ठीक है। तो ऐसी प्रॉब्लम की वजह से वो जो बच्चे होते हैं वो अपने कंपटीशन में जो और बच्चे हैं जो अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं और जो रेगुलर प्रैक्टिकल्स कर रहे हैं उनसे प्रैक्टिकल नॉलेज में पीछे हो जाते हैं, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि थ्योरी आप अप्लाई करके क्या करेंगे अगर आप उसको प्रैक्टिकली परफॉर्म करना नहीं जानते हैं। तो इसका ये जो प्रॉब्लम है इसका सोल्यूशन जो है हमें ढूंढना पड़ेगा अगर हम सीखना चाहते हैं, अगर हम अपना बेस्ट देना चाहते हैं, अगर हमें चीज़ों को अच्छे से समझना है और अगर हमें कंपटीशन में स्ट्रांगली खड़े रहना है। तो इसका इलाज क्या है? अब देखिए, आपके कॉलेज या फिर आपके इंस्टीट्यूशन से तो आपको कोई इलाज मिलना उतना पॉसिबल नहीं है, तो इसका इलाज आपको स्वयं ढूंढना पड़ेगा। तो आपकी इस परेशानी का एक बहुत ही अच्छा इलाज है या फिर बहुत ही अच्छा अल्टरनेटिव है, तो उसे हम आज जानेंगे कि वो अल्टरनेटिव है क्या। तो आपकी इस परेशानी का हल है वर्चुअल लैब्स, ठीक है। अगर आप कहीं डिस्टेंस लर्निंग करते हैं या फिर आप कॉलेज नहीं विजिट कर पाते हैं, ठीक है, और आप वहाँ पर जाकर फिज़िकली परफॉर्म नहीं कर पाते हैं प्रैक्टिकल्स, तो इसका आपको लर्निंग पे तो असर पड़ेगा ही, साथ में आपको चीज़ें भी नहीं पता होंगी। और कहीं अगर आप वाइवा देने जाएंगे या इंटरव्यूज़ देने जाएंगे तो आपको हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस किसी चीज़ का नहीं रहेगा। अब बात आती है वर्चुअल लैब्स की, तो क्या वर्चुअल लैब्स फिजिकल लैब्स का अल्टरनेटिव है? तो आंसर है नहीं। लेकिन अगर आप कुछ नहीं जानते हैं, ठीक है, उससे अच्छा है कि आप कुछ तो जानिए या कुछ चीज़ों में तो बेटर होइए, ठीक है। और यहाँ पे आपको बहुत सारी वेबसाइट्स ऐसी हैं जहाँ पर आप जाके वर्चुअली प्रैक्टिकल्स को देख सकते हैं परफॉर्म होते हुए, या फिर उनके बारे में नॉलेज इकट्ठा कर सकते हैं। तो आज हम ऐसी ही कुछ वेबसाइट्स के बारे में जानेंगे। तो ये पांच वेबसाइट्स हैं जहाँ पर आप वर्चुअली जाकर लैब को देख सकते हैं, लैब के बारे में जान सकते हैं, अपने प्रैक्टिकल सिलेबस के बारे में जान सकते हैं और बहुत सारी चीज़ों के बारे में सीख सकते हैं, ठीक है। तो मैं एक एक करके आपको बताती हूँ कि कैसे आपको जाना है इन वेबसाइट्स पे और कैसे आपको वहाँ पे अपने लिए बेनिफिट ढूंढना है और आपको बेनिफिट करना है इन वेबसाइट्स से।
ठीक है, तो सबसे पहली बात तो ये हो गई कि मैं ये सारे लिंक्स जो है डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दे रही हूँ, जिससे कि आपको आसानी हो इन्हें एक्सेस करने में, और ये एड्रेसेस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और हम एक एक करके चलिए चलते हैं इन वेबसाइट्स पे और देखते हैं कि हमारे लिए ये मैं जो वीडियो बना रही हूँ ये स्पेसिफिकली BIOLOGY के स्टूडेंट्स के लिए है, जूलॉजी बॉटनी के स्टूडेंट्स के लिए। ठीक है, तो हम देखते हैं कि चलिए इन वेबसाइट्स पर चलकर देखते हैं कि हमारे लिए क्या ज्ञान का भंडार यहाँ पर है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए चलते हैं सबसे पहली वेबसाइट पे, और ये वेबसाइट का एड्रेस मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया, we lab dot co dot in, और यहाँ पर चलकर देखते हैं कि हमारे लिए क्या चीज़ें हैं। तो ये देखिए, जब आप खोलेंगे ये वेबसाइट तो आपको ये वर्चुअल लैब का सेक्शन मिल जाएगा, और हम देखते हैं कि यहाँ पे हमारे लिए क्या चीज़ें हैं। ये देखिए, ये वेबसाइट का इंटरफेस है, यहाँ पे आपका खुलेगा। और ये देखिए, ये इनिशिएटिव है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का under the national mission on education through ICT। ठीक है, तो ये एक तरह से गवर्नमेंट वेबसाइट है। यहाँ पे हम देखते हैं कि हम क्या कर सकते हैं। अब यहाँ पे इन इन एरियाज़ के लिए जो है वर्चुअल लैब्स अवेलेबल किए गए हैं। तो यहाँ से अगर आप जूलॉजी बॉटनी के स्टूडेंट हैं तो आपको यहाँ पे बायोटेक्नोलॉजी और बायोमेडिकल इंजीनियरिंग का सेक्शन मिल जाएगा। और अगर आपने, अ, जो है केमिस्ट्री ली हुई है ग्रेजुएशन में तो आपको केमिकल साइंसेज का भी यहाँ पे सेक्शन मिल जाएगा। अब देखते हैं कि इसमें से इतने सारे इंस्टीट्यूट हैं जो इस वेबसाइट को जो है इस वेबसाइट में पार्टिसिपेशन करते हैं या इस वेबसाइट्स में हेल्प करते हैं और अपने जो है एक्सपेरिमेंट्स डालते हैं। ठीक है, तो चलिए थोड़ा सा चल के देखते हैं कि बायोटेक्नोलॉजी और बायोमेडिकल इंजीनियरिंग सेक्शन में क्या-क्या है। अब ये सेक्शन खुलता है और यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग तरह के जो है लैब, अ, उपस्थित हैं और अलग-अलग इंस्टीट्यूशन के द्वारा यहाँ पे प्रोवाइड करवाए गए हैं। जैसे बायोमेडिकल सिग्नल और इमेज प्रोसेसिंग का लैब IIT रुड़की के द्वारा, बायोकेमिस्ट्री का वर्चुअल लैब है, बायो इन्फॉर्मेटिक्स और डेटा साइंस का वर-, अ, वर्चुअल लैब है। तो जैसे मैं अभी बायो इन्फॉर्मेटिक्स का लेक्चर जो है प्लेलिस्ट चल रही है हमारी बायो इन्फॉर्मेटिक्स की, अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा तो आप चैनल पर जाकर बायो इन्फॉर्मेटिक्स के प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पे आपको सारी थ्योरी, अ, जो है कवर्ड मिलेगी। अब देखिए यहाँ पे आप प्रैक्टिकल के लिए बायो इन्फॉर्मेटिक्स के वर्चुअल लैब पर जाइए। अब इस लिंक पर जाने पे हमें देखिए क्या मिलता है। ये देखिए बायो इन्फॉर्मेटिक्स का वर्चुअल लैब यहाँ पर ओपन हो गया और ये किस, अ, यूनिवर्सिटी के द्वारा प्रोवाइड हुआ है, अमृता विश्वविद्यापीठ के द्वारा। ठीक है, अब यहाँ पे ये देखिए नंबर ऑफ जो है यहाँ पे एक्सपेरिमेंट्स है, retrieving sequence data from Entrez, locating the chromosome of a gene. तो आप किसी पे भी जाएंगे और आपको पूरी प्रोसेस यहाँ पर प्रोवाइड हो जाएगी। देखिए ये जो है मतलब, अ, वर्चुअल लैब, ये आपको एक चीज़ में और मदद करेगी। अगर आप जो है अपने कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में वर-, अ, फिजिकल जो है लैब परफॉर्म भी तो कर रहे हैं, तभी भी अगर आपको मतलब लिखने का तरीका या फिर उसको कैसे आपको प्रोसेस करना नहीं समझ में आ रहा है तो आप यहाँ से मदद ले सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गई हमारी पहली वेबसाइट। अब चलते हैं हमारी दूसरी वेबसाइट पे जो कि है Zoology San blogspot dot com. तो यहाँ पे हमें क्या मिलता है, यहाँ पे चलकर देखते हैं। तो हमें यहाँ पे देखिए B S C first year, second year, third year करके पूरा सेक्शन ही दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर हम bsc सेकेंड ईयर पे जाते हैं मान लीजिए, तो यहाँ देखिए सेम थर्ड सेम फोर्थ का मैटर भी है और प्रैक्टिकल भी है। थर्ड का भी, फिफ्थ और सिक्स का जो है सेमेस्टर का थ्योरी भी है और प्रैक्टिकल भी है। इसी तरह से bsc फर्स्ट सेमेस्टर का भी है। और ये देखिए यहाँ पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें या फिर आपके नॉलेज की चीज़ें लगाई हुई हैं जो आपको प्रैक्टिकली फील्ड ट्रिप पे जाने पे पता चलेंगी। जैसे बर्ड्स ऑफ सोलापुर महाराष्ट्र का यहाँ पे जो है डिस्प्ले पे रखा गया है। इस तरह से बहुत सारी यहाँ पे नॉलेजेबल चीज़ें हैं और आप इसको यहाँ से गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई हमारी सेकेंड वेबसाइट। और यहाँ पे देखिए सिलेबस भी दिया है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। अब देखते हैं सेकेंड वेबसाइट हो गई हमारी। अब चलते हैं थर्ड वेबसाइट पर। थर्ड वेबसाइट है हमारी ऑनलाइन लैब्स डॉट इन। इस वेबसाइट पर चलते हैं और देखते हैं कि हमारे लिए क्या चीज़ें हैं। ये देखिए यहाँ पे chemistry, physics, biology, anatomy, geology, astronomy सबके यहाँ पे जो है लैब्स हैं और सबके लिए एक्सपेरिमेंट यहाँ पे डिज़ाइन किए गए हैं। अब मान लीजिए हम लोग को BIOLOGY में जाना है, ठीक है, तो हमने BIOLOGY पर क्लिक कर दिया, यहाँ पर BIOLOGY पर क्लिक कर दिया। अब देखते हैं, ये देखिए यहाँ पे आपको बहुत सारी नॉलेज की चीज़ें मिलेंगी। आप लाइब्रेरी एक्सेस कर सकते हैं, एक्सप्लोरेशन एक्सेस कर सकते हैं, ऑनलाइन एक्सपेरिमेंट देखिए ट्राई साइंस डॉट कॉम यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे मतलब पूरा नॉलेज का भंडार है, आप बहुत कुछ यहाँ से गेन कर सकते हैं और अपनी नॉलेज को बहुत बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो आप इसमें से देखिए जाकर आप अपनी जो भी आपके सिलेबस के हिसाब से रेलेवेंट हो या फिर आप और जानना चाहें तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं इन लिंक्स पर और अच्छे से समझ सकते हैं। जैसे पॉपुलेशन BIOLOGY की साइमुलेशंस हैं, पॉपुलेशन डायनेमिक्स है, एनिमल बिहेवियर का प्रोजेक्ट है, लाइफ साइंस है, मतलब यहाँ पे बहुत कुछ चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है। तो अब चलते हैं नेक्स्ट वेबसाइट।
अब फोर्थ वेबसाइट है यहाँ पे power show dot com. Power show dot com पर चलते हैं। पावर शो डॉट कॉम जो है ये एकदम वर्चुअल लैब तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे आप बहुत सारे स्लाइड्स जो हैं ये अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड पा सकते हैं। बिल्कुल जैसे स्लाइड शेयर था उसी तरीके से ये भी वेबसाइट है। यहाँ पे देखिए बहुत सारे सब्जेक्ट से रिलेटेड आप स्लाइड्स देख सकते हैं। जैसे कि हम ये स्लाइड देखने की कोशिश करते हैं, ये स्लाइड है जूलॉजी के ऊपर, ठीक है, और यहाँ से आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन एक्सेस कर सकते हैं आराम से। तो ये भी बहुत यूज़फुल वेबसाइट आपके लिए है।
तो ऐसे ही जैसे मैंने अभी आपको दिखाया, इन वेबसाइट की मदद से आप अपने नॉलेज में इंक्रीमेंट कर सकते हैं और आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप कहीं पे पीछे छूट रहे हैं, ठीक है। तो इन वेबसाइट्स की मदद से आप अपने नॉलेज को बढ़ाइए और आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही और वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशंस और लेक्चर्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Keep learning, keep growing. Thank you.